आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Analysis of growth at cellular level is done by. पूछा गया है कि जो यहाँ पे ग्रोथ एनालिसिस होता है cellular level में वो किस तरीके से किया जाता है। तो ये जो cellular level का ग्रोथ होता है ये बेसिकली सेल डिवीजन पे बेस्ड होता है और साथ में ये ये भी कंटेन करता है कि कितना नंबर जो है वो सेल का यहाँ पे पाया जाता है और कितने ज़्यादा यहाँ पे ऑर्गेनेलीज जो है वो भी यहाँ पे प्रेजेंट रहते हैं। तो इसी तरीके से अगर हम लोग देखें तो एनालिसिस जो है वो किस प्रकार किया जाता है। तो फर्स्ट है जो कि बोला गया है इंक्रीज इन प्रोटोप्लाज्म। तो प्रोटोप्लाज्म बेसिकली एक ऐसा सब्सटेंस रहता है जो कि किसी भी सेल के बीच में होता है और ये प्रोटोप्लाज्म जो है ये कंटेन करता है हर वो सब्सटेंसेस को जहाँ पे ऑर्गेनेलीज रहते हैं, जहाँ पे सेल डिवीजन होता है और जहाँ पे नंबर ऑफ सेल्स जो है वो ग्रो करते हैं। इसलिए जितना यहाँ पे प्रोटोप्लाज्म इंक्रीज होगा इतना ही cellular level में ग्रोथ जो है वो दिखाई दे सकता है। तो इसलिए हम लोग फर्स्ट ऑप्शन को ही यहाँ पे टिक करेंगे जो कि करेक्ट हो जाएगा। और यहाँ पे बाकी अगर बात करें तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा आयंस और बहुत ज़्यादा एंजाइम्स पाए जाते हैं जो कि इनको ग्रो करने में हेल्प करते हैं। वहीं इंक्रीज इन लेंथ में क्या होता है कि सेल को अगर हम लोग खींच के लेंथ में बढ़ा देते हैं तो वो बेसिकली सेलुलर ग्रोथ हम लोग नहीं कह सकते हैं, उसको सिर्फ इंक्रीज इन द लेंथ कह सकते हैं। वही नंबर जो है ये डिवीजन के थ्रू बढ़ता है जिसको हम लोग सेलुलर ग्रोथ यानी ग्रोथ इनसाइड द सेल नहीं कह सकते हैं। और वहीं सरफेस एरिया इंक्रीज होने का मतलब होता है कि जिस तरीके से हम लोग स्ट्रेच करके सेल को बढ़ा रहे हैं। लेकिन इसीलिए हमारा जो करेक्ट ऑप्शन होगा जिसके लिए cellular level बढ़ेगा वो हो जाए इंक्रीज इन प्रोटोप्लाज्म, और इसीलिए हम लोग फर्स्ट ऑप्शन को ही यहाँ पे टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।